Hello welcome नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deepak Chouhan, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं स्कॉलरशिप के बारे में। ट्वेल्थ क्लास से पास होने के बाद आप एक कॉलेज के अंदर आए हो, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेज हो, कोई भी कॉलेज हो, ठीक है, प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर हम बात करें स्कॉलरशिप लेनी है आपको, अपनी फीस का कुछ अमाउंट आपको वापस लेना चाहते हो, कैसे अप्लाई करते हैं, इस वीडियो के अंदर पांच स्कॉलरशिप के बारे में बताऊंगा। एक से बढ़कर एक होने वाली है, गर्ल्स के लिए अलग, कैटेगरी के लिए अलग, जनरल स्टूडेंट्स के लिए अलग, सब कुछ बताएंगे। और साथ ही साथ उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ कवर करने वाले हैं, कितना अमाउंट ऑफ मनी आपको मिलेगा वो भी बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, आपके लिए भर भर के इन्फॉर्मेशन होने वाला है। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं पांच स्कॉलरशिप्स और उसके अंदर मैं बताने वाला हूँ क्या क्या एलिजिबिलिटी रहती है, क्या क्या अमाउंट आपको वापस मिलता है, कैसे अप्लाई करते हैं, वो भी सब कुछ बताएंगे। तो शुरुआत करते हैं यार फर्स्ट स्कॉलरशिप से। जो हमारी पहली स्कॉलरशिप है वो है central sector scholarship for college and university students. Okay, ये एम एच आर डी के अंडर में आती है और इनके इसके अंदर में बयासी हजार एटी टू थाउजेंड स्टूडेंट्स, मतलब उनको एटी टू थाउजेंड स्टूडेंट्स को ये स्कॉलरशिप मिलती है। इसके अंदर आधे लड़के होते हैं, आधी लड़कियां होती है। ओके, अगर आप चार साल बीटेक का कोर्स कर रहे हो या बीई का कोर्स कर रहे हो, then आपको यहाँ पे दस हजार रुपए एक साल के मिलते हैं। मतलब कि अगर आपके दस एक एक साल में दस महीने कॉलेज चलती है, then per month आपको वन थाउजेंड रुपीज मिलेगा। ओके, अगर आप पांच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हो, B E plus B M E then या फिर बीटेक या प्लस एमटेक, then पांच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स में आपको बीस हजार रुपए एक साल के मिलेंगे। और खे अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्या है, then आपको ट्वेल्थ पास करनी है कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, साथ ही साथ आपके जो बोर्ड है उस पर्टिकुलर बोर्ड के अंदर टॉप ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट्स के अंदर आना है। ओके, और एक और क्राइटेरिया है, अगर आपकी फैमिली इनकम एट लाख आठ लाख से ऊपर है then आप इसको नहीं ले सकते, आपकी फैमिली इनकम आठ लाख से कम होनी चाहिए। ओके, अप्लाई कहाँ करते हैं, ये तो थी इसकी एलिजिबिलिटी। अब अप्लाई कैसे करना है वो बता देता हूँ। अप्लाई करने के लिए इसके लिए है एन एस पी का पोर्टल, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाके इसे आप अप्लाई कर सकते हो। ये हो गई पहली पूरी स्कॉलरशिप की डिटेल्स। ओके, अब बात करते हैं सेकंड स्कॉलरशिप की। सेकंड स्कॉलरशिप है आपके सामने प्रगति स्कॉलरशिप या प्रगति स्कीम जिसे बोलते हैं। तो ये होती है सिर्फ लड़कियों के लिए, ठीक है। जो लड़कियां टेक्निकल कोर्सेज की तरफ जा रही हैं, मतलब जो गर्ल्स टेक्निकल कोर्सेज जा रही है, लाइक बीटेक के अंदर आ रही है, बीई के अंदर आ रही है, then उनके लिए स्कॉलरशिप है। एलिजिबिलिटी की बात करें then आपको फर्स्ट ऑफ ऑल एलिजिबिलिटी है, आपके पास टेक्निकल कोर्स होना चाहिए जो कि आपके पास है ही, बीटेक हो या बीई हो। साथ ही साथ आपकी फैमिली इनकम है वो आठ लाख से कम होनी चाहिए, then आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई कहाँ होता है वो मैं बता देता हूँ। अप्लाई करने का तरीका उसके लिए भी सेम है, एन एस पी का पोर्टल, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, वहां जाके आप इसे अप्लाई करते हो। लेकिन रजिस्टर लेकिन एक ड्रॉबैक है कि यहाँ पे सिर्फ चार हजार स्टूडेंट्स को ही मिलते हैं, तो वो उसकी एक लिस्ट निकलती है, उसके अकॉर्डिंग मिलता है। और कितना अमाउंट ऑफ मनी निकल मनी मिलता है आपको, तो सेकंड वाले मतलब प्रगति स्कीम के अंदर आपको तीस हजार रुपए तो पर ईयर ट्यूशन के मिल जाएंगे और साथ ही साथ बीस हजार रुपए आपके अकेडमिक्स के मिल जाएंगे। मतलब अगर आप उन चार हजार स्टूडेंट्स के अंदर आते हो then आपको पचास हजार रुपए एक साल का एक लड़की को मिल जाएगा प्रगति स्कीम के अंडर में। ये आपको अप्लाई करना है, एन एस पी पे अप्लाई कर सकते हो।
ओके, अगर थर्ड स्कॉलरशिप की बात करें then हम बात करते हैं मोमा स्कॉलरशिप। मोमा स्कॉलरशिप का फुल फॉर्म है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, ठीक है, ये हो गया मोमा। हाँ ठीक है, अब बात करते हैं क्या है ये स्कॉलरशिप। देखो यार, इसकी एलिजिबिलिटी बता देते हैं। एलिजिबिलिटी यह है कि अगर आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख से कम है, मतलब आप एक मिडिल क्लास स्टूडेंट हो, ढाई लाख से कम आपकी फैमिली इनकम है, मतलब पेरेंट्स इनकम, और साथ ही साथ ये ये क्राइटेरिया है, और आपको ट्वेल्थ पास करनी है सिक्सटी परसेंट प्लस से, then आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। टोटल साठ हजार स्टूडेंट्स को ये स्कॉलरशिप मिलती है। अप्लाई कहाँ करना है, एन इस एन एस पी के साइट पे ये भी निकलती है, मोमा करके इसका नाम है। ओके, और अमाउंट कितना मिलता है वो मैं बता देता हूँ। अमाउंट मिलता है आपको दस हजार रुपए पर ईयर। ओके, लेकिन क्राइटेरिया यह है कि आपकी फैमिली इनकम जो है ढाई लाख से कम होनी चाहिए, then आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो कॉलेज के अंदर कॉलेज के अंदर और ये अमाउंट है दस हजार रुपए पर ईयर। अगर आप कॉलेज स्टूडेंट्स हो, मतलब एन आई आपकी कॉलेज की जो फीस है वो बीस हजार होनी चाहिए कम से कम, बीस हजार आपकी कॉलेज की फीस है, ट्यूशन फीस, then आप इसके लिए दस हजार आपको मिल जाएंगे, मतलब फिफ्टी परसेंट आप मान के चल सकते हो, ठीक है। और अगर आप इसके लिए एक फायदा और, अगर आप एन I Ts या आई I Ts के अंदर में स्टडी करते हो then आपको फुल ट्यूशन फीस रिफंड मिल जाती है मोमा के अंडर में। ओके, अगली स्कॉलरशिप, चौथी स्कॉलरशिप की बात करते हैं, वो जो कि है S C and S T caste category students के लिए। ये सारी भी उनके लिए थी, लेकिन ये पर्सनली जो चौथी वाली है ये उन्हीं के लिए है। ओके, अब बात करते हैं मोमा के चौथी वाले के बारे में। चौथी का नाम है आई ओ सी एल, या फिर इसे दूसरा नाम और बोलते हैं N T P C. Full form बताऊं इसका, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड। इसके थ्रू ये स्कॉलरशिप मिलती है, खास करके S C and S T students को ये मिलती है। साथ ही साथ ये सेकंड ईयर से मिलती है, मतलब आपके फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आने के बाद इससे खाली अप्लाई होता है और सेकंड ईयर से आप मिलती है। अप्लाई कहाँ करना होता है, आई ओ सी एल के फॉर्म पर, मतलब उसकी खुद का पोर्टल है, या फिर आप अप्लाई कर सकते हो एन टी पी सी के पोर्टल पर, वहां पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। आपको कितना रुपया मिलता है वो मैं बता देता हूँ, वो उनके अकॉर्डिंग मिल जाता है, मतलब एक वहां फिक्स नहीं दे रखा, लेकिन हाँ एक आइडिया कह सकते हैं कि वहां पे आपको तीन हजार रुपए एक मंथ का मिलता है, जो कि काफी सही है, मतलब आप सिक्सटी थाउजेंड पर ईयर उठा सकते हो। लेकिन एक ड्रॉबैक है कि आपकी जो पेरेंट इनकम है वो एक लाख के एक लाख पर एनम से कम होनी चाहिए, then आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये कोई बड़ी बात नहीं है, इनकम सर्टिफिकेट बन जाते हैं, आप थोड़े खर्च कर सकते हो, then बन जाते हैं, और तीन हजार रुपए एक मंथ के आपको मिलते हैं। एक ड्रॉबैक और है, सिर्फ तीन सौ स्टूडेंट्स को ये मिलती है और एस सी और एस टी के अंदर, then आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका नाम आता है तो बहुत बढ़िया है। एलिजिबिलिटी मैंने बता दी, अमाउंट आपको बता दिया, कहाँ अप्लाई करना है वो बता दिया, ठीक है। और ड्रॉबैक एक ये है कि सिर्फ तीन सौ बच्चे हैं, बाकी सब कुछ सही है। एस सी एस टी के लिए खास करके ये मानी जाती है। पांचवा आखिरी वो बात करते हैं स्कॉलरशिप जो कि है पोस्ट मैट्रिक्स स्कॉलरशिप। ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट इसको प्रेफर करते हैं कि मतलब पोस्ट मैट्रिक्स ले ले कि स्कॉलर। अगर एक बात बताता हूँ, आप पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप लेते हो then इसके अंदर थोड़ा जंजाल जाता है, लेकिन एट the and आपको पैसा मिल ही जाता है। कैसे अप्लाई करते हैं, क्या कुछ है वो बता देता हूँ। ये पोस्ट मैट्रिक को जंजाल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार यहाँ पे ना बहुत मतलब आपकी कॉलेज के थ्रू अप्रूवल प्रोसेस अलग होता है, then bank के थ्रू अप्रूवल प्रोसेस अलग होता है, और दो से तीन मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट से अलग अप्रूवल प्रोसेस होता है। Then उसके लिए बहुत लंबा टाइम चला जाता है, और कभी कभी बीच में अगर फॉर्म कैंसिल हो जाता है तो then आपको वापस डॉक्यूमेंट अपडेट करने पड़ते हैं वगैरह वगैरह, मतलब काफी लंबा प्रोसेस है। लेकिन अगर आपकी कॉलेज के थ्रू सब जगह से ये हो गया then आपकी जो फीस है उसकी सत्तर से नब्बे परसेंट फीस आपको ट्यूशन फीस वापस मिल जाती है, हॉस्टल फीस वापस मिल जाती है। अप्लाई करने का तरीका बड़ा ही सिंपल है, आपको जाके नेट पे लिख देना है पोस्ट मैट्रिक्स स्कॉलरशिप देना, आपके सामने गूगल पे जो भी डाटा आएगा वहां पे आप जाके अप्लाई कर सकते हो। और साथ ही साथ एक क्राइटेरिया और है, ट्वेल्थ के अंदर आपको सिक्सटी परसेंट से ऊपर लेके आने हैं। ओके, फीस ऑलमोस्ट पूरी मिल जाती है, बाकी लंबा प्रोसेस है, काफी सही है। मुझे उम्मीद है ये पांच स्कॉलरशिप्स आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्प करी होगी। और साथ ही साथ एक इंफॉर्मेशन और बता दूं, जो बच्चे मतलब थोड़े दिमाग लगा रहे होंगे कि मैं ये स्कॉलरशिप भी ले लेता हूँ, ये भी ले लेता हूँ, तो मेरे दोस्त ऐसा नहीं होता है। एक टाइम पर आप एक स्कॉलरशिप आप ले सकते हो, दो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपको एट the and मिलती तो एक ही है। तो यही था इस वीडियो के अंदर। उम्मीद है आप जो भी स्कॉलरशिप के अंदर लगाना चाहते हो, मतलब अपना अप्लाई करना चाहते हो, आप अप्लाई कर सकते हो। इन पांच के अलावा भी बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस की अलग अलग होती है, अपने अपने एक पर्टिकुलर स्टेट्स वाइज भी अलग स्कॉलरशिप निकलती है, तो बहुत सारी स्कॉलरशिप होती है। आप गूगल जाके ट्राई कर लीजिएगा। और अगर आपके दिमाग में कुछ और स्कॉलरशिप है तो कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा हमें। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाइएगा, हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। तो मैं मिलता हूं सबसे नेक्स्ट वीडियो में। As always, see ya, have a good day, bye.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time.